सोमवार मंगलवार रात 9 बजे प्रसारित होने वाले dance reality show Maharashtra best dancer में नागपुर की बेटी प्राची प्रजापति ने धमाकेदार प्रदर्शन कर फाइनल में अपना स्थान बना लिया है, जिसके बाद उसके परिवार में खुशी की लहर दौड़ पड़ी, जिसका जायजा लिया हमारे संवाददाता ने। प्राची प्रजापति नागपुर की बालिका ने सोनी मराठी के dance reality show Maharashtra best dancer में धमाकेदार प्रदर्शन कर फाइनल में अपना स्थान बना लिया है। सोमवार मंगलवार रात 9 बजे प्रसारित होने वाले इस डांस रियलिटी शो में धर्मेश और पूजा सावंत कार्यक्रम का परीक्षण कर रहे हैं। वहीं संकर्षण और नम्रता मेजवान भी भूमिका में है। नागपुर की प्राची ने अपने नृत्य से दर्शकों और परीक्षार्थियों को मंत्रमुग्ध कर दिया है। प्राची नागपुर में अपनी मौसी सविता प्रजापति की गोद ली हुई कन्या है। प्राची की मौसी ने उसे महज दो साल की उम्र में अपनी छोटी बहन, जो कि जगदलपुर छत्तीसगढ़ में रहती है, उससे गोद लिया था। प्राची के नाना की तबीयत खराब रहती थी। मेरे बाद प्राची की देखरेख कौन करेगा, यह सोचकर प्राची की मौसी ने शादी भी नहीं की। इस बारे में प्राची के मामा ने अधिक जानकारी साझा की।
कहते हैं वही लोग अक्सर ज़माने में खामोश रहते हैं जिनके हुनर बोलते हैं। ऐसा ही कुछ हुनर प्राची प्रजापति इस नाम की लड़की का बोला है। नागपुर की प्राची प्रजापति महाराष्ट्र डांसर की टॉप फाइनलिस्ट इन खिलाड़ियों में अब वो फाइनलिस्ट के तौर पर जाने वाली है और उसी के फैमिली वालों से, उनके परिवारजनों से आज हम यहाँ पे बात करने आए हैं। तो सबसे पहले मैं उसके मामा से बात करना चाहूँगी कि किस तरीके से उनको फीलिंग आ रही है, क्या उनका अनुभव रहा है। हम सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहते हैं कि कैसी फीलिंग है आपकी अभी?
आ, बहुत खुशी हो रही है। प्राची आज जिस स्टेज पर पहुँची है आ, उसने उसके लिए बहुत मेहनत करी है। मैं आपको बताऊँ कि प्राची को दो साल की जब प्राची थी तब उसकी मौसी ने उसको गोद लिया था और दो साल की जब वो थी तब से प्राची nagpur में हमारे इसी घर में रहती है। और प्राची की पढ़ाई लिखाई, उसका डांस के लिए उसकी मौसी ने बहुत प्रयत्न किया, बहुत परिश्रम किया और आज प्राची जहाँ भी ऑडिशन देने जाती है या जिस मंच पर भी जाती है उसकी मौसी हमेशा उसके साथ साथ रहती है। आर्थिक परिस्थिति अच्छी नहीं है हमारी, लेकिन उसके बावजूद मौसी ने जो भी छोटे मोटे काम करती थी, जैसे सिलाई करती है और शादियों में मेहंदी लगाना, ये सब काम करके प्राची को बड़ा किया और प्राची की हर इच्छा पूरी करी। प्राची को डांस में बहुत इंटरेस्ट था, तो उसने डांस के लिए प्राची का जो इंटरेस्ट था उसके लिए भी प्राची को हर तरह से मदद करी। वो जो भी कमाई करती थी अपनी पूरी कमाई प्राची पे लगा देती थी और उसने कभी किसी से उसके लिए सपोर्ट नहीं लिया। प्राची के लिए कोई आर्थिक मदद किसी से नहीं ली और ना ही किसी ने उस तरह से उसको मदद किया। तो आज प्राची जहाँ भी ऑडिशन देती है, जहाँ भी मंच पर जाती है वहाँ उसकी मौसी हमेशा उसके साथ रहती है।
प्राची के बारे में मैं जानना चाहूँगी कि डांस में उसकी रुचि कैसे बढ़ी?
प्राची जब तीन साल की थी तो हमारे करीब में ही एक डांस क्लास होती थी, जो हालांकि बहुत बड़ा डांस क्लास नहीं था, तो वो हमारे बस्ती का ही एक बच्चा है, उसने उसके पास हमने प्राची को भेजा डांस के लिए। तो उसे उसने उसके सर ने देखा कि प्राची में कुछ एक अलग हुनर है, तो उसने हमें बताया कि सर आप प्राची को, प्राची की मौसी से बोला कि प्राची को आप बड़े मंच पर मतलब कुछ अच्छी डांस क्लास में भेजिए, क्योंकि इसमें कुछ अलग बात है, ये कुछ अच्छा करेंगी। तो उसके उनके कहने पर हमने प्राची को एक अलग डांस क्लास में भेजा। फिर उस डांस क्लास में भी उसका कुछ हुनर ऐसा खिलकर सामने आया कि सभी लोगों ने फिर उसका सपोर्ट किया और फिर हमने उसको ऑडिशन दिया फर्स्ट टाइम, और ऐसा करके वो डांस प्लस, माझे अस्सल डांसर, ई टी वी मराठी पर माझे अस्सल डांसर, सोनी टीवी पे डांस प्लस और आज महाराष्ट्र बेस्ट डांसर के फाइनल में पहुंच चुकी है।
प्राची ने अब तक कितने अवार्ड्स, मतलब उसके संग्रह में अब तक कितने अवार्ड्स आए, मैं ये जानना चाहती हूँ।
प्राची के पास जब वो छः साल से अवार्ड विन कर रही है और आज वो सत्रह साल की हो चुकी है, इस पीरियड में करीब उसके पास 800 प्लस अवार्ड्स होने चाहिए। अभी अवार्ड का काउंटिंग तो मैं भी आपको परफेक्ट नहीं बता सकता, लेकिन चूंकि घर की परिस्थिति ऐसी है, घर में व्यवस्था नहीं है अवार्ड्स को रखने के लिए, तो अवार्ड्स को हमने एक संदूक में बंद करके रखा है। कुछ अवार्ड मतलब ख़राब हो चुके हैं, इन अवार्ड की परिस्थिति बहुत ही ख़राब है। लेकिन जो पिछले दो साल में हमने अवार्ड उसने जीता है, मैंने वो अवार्ड को मैं आपको बताऊंगा, वो अवार्ड वो अवार्ड आप ज़रूर देखिएगा। लेकिन उसके काफ़ी सारे अवार्ड्स हैं जो संदूक में बंद पड़े हैं, जिसको हमने सालों से देखा नहीं, क्योंकि हमारे घर में वो व्यवस्था ही नहीं है कि हम उस अवार्ड्स को एक जगह सजा कर लोगों को दिखा सकें।
अगर प्राची ये जीत जाती है, इस मंच से जीत जाती है, तो उसके बाद फ्यूचर प्लानिंग किस तरीके से रहेगी और आपकी उसके क्या एक्सपेक्टेशंस है अभी?
प्राची का सपना है कि वो ये डांस शो जीते, क्योंकि जो परिस्थिति में हम रह रहे हैं वो परिस्थिति में nagpur वालों का प्राची के तरफ वो ध्यान नहीं गया। काफ़ी समय से प्रयत्न कर रही है। अभी प्राची nagpur में कोई हाईलाइट हुई नहीं है, पिछले दस साल से वो प्रयत्न कर रही है। तो हम चाहते हैं कि प्राची का नाम हो, प्राची को लोग जाने, कि उसकी मेहनत लोग उसको जानेंगे, उसी तरह उसकी मेहनत हम सफल समझेंगे। तो हम चाहते हैं कि पूरा nagpur उसको पहचाने, बस यही इच्छा है।
आर्थिक परिस्थिति कमजोर होने के बावजूद बचपन से नृत्य के प्रति प्राची की रुचि देखकर मौसी ने उसे नृत्य हेतु विभिन्न मंचों में भाग लेने हेतु प्रेरित किया। प्राची की मौसी सिलाई करना, शादियों में मेहंदी लगाना आदि काम करके प्राची की पढ़ाई एवं डांस क्लास का खर्च स्वयं ही करती है। प्राची को कहीं से कोई आर्थिक मदद भी आज तक नहीं मिली। प्राची को अब तक 800 से ज्यादा अवार्ड मिल चुके हैं, पर घर में रखने की जगह नहीं है।
प्राची के हर एक ऑडिशन में उसकी मौसी हमेशा साथ रहती है। अब तक प्राची ईटीवी मराठी में मैड यानी माझी असल डांसर, स्टार प्लस में डांस प्लस, सोनी टीवी में इंडिया बेस्ट डांसर जैसी बड़ी प्रतियोगिताओं में अपने नृत्य का प्रदर्शन कर चुकी है।
प्राची के मामा से अभी हमने अब बातचीत की, जहाँ पे पता चला कि प्राची से उनके बहुत सारे एक्सपेक्टेशंस है, साथ ही सिर्फ उनके नहीं तो पूरे nagpur के भी एक्सपेक्टेशन है। इसी बीच अब हम उनसे, उनकी दादी से, नानी से बात करेंगे कि किस तरह के उनके एक्सपेक्टेशंस है और प्राची के बारे में वो क्या कहना चाहते हैं।
प्राची छोटेपन से ही हमारे पास रहती है और छोटेपन से ही वो उसकी मौसी ने उसको गोद लिया है और वो उसी का पालन पोषण करती, वो उसी के साथ में रहती है और बचपन से हमारे पास में थी। वो नाना के साथ में रहती थी, फिर उसने सोची नाना की तबीयत ख़राब हो गई तो उसने सोची अब इसका कौन करेगा, इसलिए उसके मौसी ने शादी नहीं की और वो उसी के साथ रहती है। उसको सब उसका जो भी करना है वो उसकी मौसी करती है।
आज प्राची इतने बड़े मुकाम पर पहुंच गई है तो क्या फीलिंग है आपकी, कैसा लग रहा है आपको?
अच्छा, वो इतने बड़े स्टेज पे गई है तो हमको बहुत अच्छा लग रहा है। हमको ऐसा लगता है कि अब वो जीत के ही आना चाहिए और सबका सर ऊंचा करना चाहिए।
तो देखा हमने किस तरीके से सबके एक्सपेक्टेशंस प्राची से जुड़े हुए हैं, साथ ही सिर्फ उनके परिवार के नहीं पर nagpur के हर एक निवासी के एक्सपेक्टेशंस प्राची से है कि महाराष्ट्र बेस्ट डांसर में प्राची जाए और वहाँ पे जीते, बस यही दुआ।
200 स्क्वायर फीट के एक छोटे से घर में रहने वाली प्राची को महाराष्ट्र बेस्ट डांसर में प्राची की गुरु श्वेता वॉरियर्स ने उसको नृत्य कला में प्रवीण कर फाइनल तक के सफर के लिए मजबूत बनाया है। कई बार आविष्कारों के बावजूद 17 वर्षीय प्राची ने कभी हार नहीं मानी है और अपने नृत्य पर काम करती रही। इतने सालों की मेहनत के बाद महाराष्ट्र बेस्ट डांसर में शीर्ष 5 में प्राची का चयन हुआ है। अब इसे जीतना उसका सपना बन चुका है। प्राची का सपना है कि एक दिन अपनी नृत्य कला से nagpur का नाम रोशन करे। प्राची को विजेता बनाने के लिए प्रत्येक व्यक्ति अपने मोबाइल में सोनी लिव ऐप डाउनलोड करके सोमवार मंगलवार रात 9 से 12 तक 100 तक वोट कर सकते हैं। प्राची को भरपूर वोट करके विजय बनाने की प्रार्थना प्राची के परिवार ने इस वक्त की है।
इस वक्त प्राची के मामा जो है वो जनता से कुछ कहना चाहिए, आते देखते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं।
आपके nagpur की बेटी, हमारी बेटी, इस nagpur शहर का गौरव प्राची प्रजापति को आने वाले सोमवार और मंगलवार को रात 9 से 12 बजे अपने मोबाइल पर आप सोनी लिव ऐप डाउनलोड करके प्राची को वोट कीजिए। याद रखिए, प्रत्येक व्यक्ति 100 वोट डाल सकता है, तो आप अपने हर एक मोबाइल से 100-100 वोट डालिए, अपने परिवार से, अपने रिश्तेदारों से और अपने मित्रों से भी वोट डलवाइए। आप इतने तादाद में वोट डालोगे तो प्राची की जीत निश्चित है और इसके लिए हम, हमारा परिवार आपका हमेशा आभारी रहेगा।
Vote for Prachi, vote for Prachi, vote for Prachi. Maharashtra का बेस्ट डांसर कौन? प्राची। नागपुर का गौरव कौन? Prachi. Vote for Prachi, vote for Prachi.
तो देखा आप लोगों ने कि किस तरीके से हर कोई vote for Prachi, vote for Prachi कह रहा है। हम भी आपसे अपील करते हैं कि प्राची के लिए वोट कीजिए, हमारी नागपुर की, अ, बेटी जो है उसको आगे बढ़ाइए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ मैं दिशा हटवार, BCN news nagpur.